Hello students and welcome back to another video of Sync Creation Education आप सभी का चाहें वो Class 10th हो या Class 12th की students हो आप सभी के Term 1 के examination काफी ज़्यादा नजदीक है और जैसे जैसे ये examination नजदीक आते जाते हैं उसी के साथ साथ आप लोगों के मन में काफी सारे doubts, काफी सारे questions आते हैं कि क्या पैटल होगा exam का, क्या level होगा आपके examination का, क्या आपको preparation time completely मिलेगा या नहीं मिलेगा और सबसे बड़ा question आखिर exam कब कंड़क करवाय जाएंगे तो प्लीज इस वीडियो को पूरा जरूर देखें जाहें आप Class 10th के student हो या Class 12th के student हो इस वीडियो के जरीए आपको सारे questions के answer मिलने वाले हैं उसी के साथ-साथ आपको इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको ये पता लगे कि आप लोगों को आखिर में term 1 में किन subjects के MCQs खुद practice कराने वाली हूँ सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक बहुत important information देना चाहूंगी about Unacademy Iconic Subscription Iconic Subscription के अपने ही काफी सारे benefits हैं जैसे की live doubt solving sessions होते हैं live mentoring session होते हैं आपको live motivate किया जाता है live आपको समझाया जाता है importance को physical आपको notes मिलेंगे और काफी सारे और भी benefits आपको यहाँ पर Iconic Subscription पर मिल जाते हैं मैं भी आप लोगों को Unacademy पर पढ़ा रही हूँ but I'm teaching you free of cost आपको special classes के जरिए मैं MCQ series करा रही हूँ जो कि आपको NEED 2022, NEED 2023 में बहुत अधा help करेंगे description box में आपको मेरी class के link दे दूँगी आप एक class में आकर के देखना अगर आपको अच्छा लगता है तो please follow कर लेना और बागी classes को भी join करना क्योंकि free of cost है तो क्यों ना आप इस चीज़ का benefit उठाओ उसी के साथ-साथ यहाँ पर एक बहुत बहुत जादा important चीज़ यह है कि आप यहाँ पर live mentorship का जो subscription है वो भी ले पा रहे हो iconic के जरीए आप अपना session भी यहाँ पर select कर सकते हो किस type का आपको session चाहिए subject पिक करोगे time slot आपकी according होगा और फिर आप जो है notes add कर दोगे अपने to the mentor और वहाँ पर आपकी confusion आपका doubt जो है वो clear किया जाएगा one-on-one clear किया जाएगा यह बहुत अच्छी चीज लगी मुझे उसी के साथ साथ अगर आप NEET undergraduate का subscription लेते हो iconic subscription लेते हो तो मैं आपको already काफी सारे benefits बता चुकी हूँ उसी के साथ अगर आप यहाँ पर मेरा code sync creations education use करते हो तो आप लोगों को 10% discount मिल जाएगा on this amount So guys, NEET 2022 और 2023 students के लिए यहाँ पर already batches जो है वो start हो चुके हैं तो आप इन सभी batches का access पा सकते हो अगर आप इस subscription को ले लेते हो तो यही information थी जो मझे आपको देनी थी अब चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ So, सबसे पहला doubt आप सभी का मैं clear करना चाहूंगी कि आखिरकार term 1 के जो examination है वो कब conduct करवाए जाएंगे CBHC के द्वारा अभी कोई भी official date sheet यहाँ पर नहीं जारी की गई है तो आप लोग जो भी rumors सुन रहे हो कि examination 4th November से होंगे examination 15th October से होंगे date sheet आ जाएगी आपको preparation का time नहीं मिलेगा तो इन सब बातों पर बिल्कुल भी ध्यान ना दे और अपनी preparation अच्छे से जारी रखे आप लोगों को एक चीज का यहाँ पर believe, trust, mail उपर करना होगा कि आपकी जो CBHC की term 1 की date sheet होगी वो आपके exam से एक महिना पहले यानि की one month prior यहाँ पर release होगी ताकि आप लोगों को proper one month का preparation time मिले आपके examination के लिए तो CBHC की तरफ से यहाँ पर एक official date सामने आ रही है जो कि यह 10th of October जिस दिन आपकी class 10th और class 12th की official date sheet release कर दी जाएगी of term 1 examination जो कि CBHC की तरफ से official होगी उससे पहले आप जो भी date sheets देख रहे हो वो unofficial हैं वो fake date sheets हैं प्लीज उन पर believe ना करें जब तक कोई authentic source आपको ना बताया या फिर आप खुद CBHC की official website पर नहीं देख लेते तब तक किसी भी और fake date sheet पर believe मत करेगा चानल को subscribe कर लीजिए क्योंकि जैसे ही date sheet आती है मैं आपको सबसे पहले inform कर दूँगी उसे के साथ साथ एक बहुत दा important चीज ये है कि अगर 10th October को date sheet release होती है तो जाहिर सी बात है कि almost एक मैने बाद आपके examination होंगे जो कि around 10th से 15th November के आसपास हो सकते हैं तो अब हम बात करते हैं आपकी second most important query पर कि आखिर आप term 1 के लिए कैसे prepare करोगे देखो आप चाहें term 2 में आप ये सोचोगे कि पहले examination है ऐसे ही निकाल देते हैं term 2 में समाल लेंगे अच्छे से करेंगे तो ये चीज आप मेरी अच्छे से याद रखना कि आपको term 1, term 2 को ब 20 लेकर के आए हो तो जो बचे हुए 20 मांक्स है वो आप कभी उनकी भरपाई नहीं कर पाओगे आपके हमेशा total में जो मांक्स है उनमें 20 मांक्स कम ही रहेंगे तो इसलिए importance दोनों को बराबर देनी है और इस चीज का धियान रखना है कि आप अपनी preparation हर एक concept को समझ के कर र पर जिसकी लिंक आप लोगो को description box में मिल जाएगी आप उसे जाकर के देखो आप लोगो को बहुत सादा help होगी आपके term 1 की mcq practice में क्योंकि आप लोग जानते हो at the end of the day आपको mcqs ही practice करने है mcqs ही attempt करने है अपके examination में तो जितने जादा आप mcqs अभी practice करोगी उतनी जादा आपकी speed accuracy जो है बढ़िया होती जाएगी better होती जाएगी इन mcqs को attempt करने के लिए so guys please description box में उस लिंक को जरूर देखो उस video को देखना अगर आपको अच्छा लगता है तो उस channel को please subscribe करना क्योंकि उस channel पर मैं आपके लिए ऐसे chapter wise topic wise सारे mcqs लेकर के आने वाली so अब I hope आप सभी के सारे doubts तो है वो clear हो गयोंगी अगर अभी भी आपका कोई भी doubt है term 1 के examination से related तो please आप comment section में comment करके अपने doubt को जरूर पूचे विडियो पसंद आई है तो like और share करना ना भूले एक बार please आप लोग description box चेक कर लीजेगा कि वहाँ पर आपको विडियो का link मिलेगा जो की term 1 के mcq practice series का link है आप उसे जरूर देखिए अगर आपको पसंद आता है तो please चैनल को subscribe जरूर करिएगा उस चैनल पर आपके लिए इस तरीके की काफी सारी mcq preparation series videos आने वाली है जो आपको आपके term 1 की preparation में बहुत जादा help करेंगी with that's it thank you so much मिलते हैं एक